दुर्भागे से हमारे देश हुए आजादी तो मिली लेकिन लोगों को एक प्रकार चे माई बाप कल्चर से भुजरना पड़ा सरकार के पास मांगते रहो सरकार के पास हाथ फालाते रहो किसी की सिफार इसके लिए रास्ते खोगते रहो वही कल्चर डेवलेप हुआ था आज हमने गवननेंस के इस मोडल को बदला है आज सरकार सर खुद लाभारती हितार्थी के पास जाती है आज सरकार खुद उसके घर गैस का चुला पहुचाती है आज सरकार खुद उसके घर पानी पहुचाती है अज सरकार खुद उसके गढ़ बिजली पहुचाती हैं, अज सरकार खुद उसको आर्थिक मदद दे करके विकांस के नए आयमों को चरकार नेकले प्रेलित करती हैं, पुथसाइश करती हैं, अज सरकार खुद नव जबान के स्किल डवलप्मेंट के लिए नेएक उत कदम उ आते हैं साथियों देश में नई व्यवस्ताइब बन रही है देश को आगे ले जाने के लिए अनेक बीत नीतियों को अनेक बीत पालिसिस को निरंतर बनाये जाए और नए सिस्टिम पर देश का भरोसा भी बढ़ता रहता है निरंतर बढ़ता रहता है आज जो 20-25 साल का नवजवान है जो 10 साल पहले जब 12-15 साल की उमर का नवजवान था उसने अपनी आखों के सामने ये बढ़ लाब देखा है दस साल के भीतर भीतर उसके सपनों को आकार मिला है धार मिली है और उसके आत्मे विश्वास में एक नई चेत्रा जगी है और वही देश का एक नया सामर्त के रुपे उभरना जोए देश आज बिश्व भर में भारत की साख बड़ी है भारत के प्रति देखने का नजरिया बड़ला है आज बिश्व में युवाओं के लिए संभावनाओं के द्वार खुले है रोजगार के अंगिनित नए अवसर चुछ जएदा जादी के इतने सालों के बाद भी नहीं आये थे वाज उनके दर्वाजे पर दस्कत दे रहे संभावनाओं बढ़ती गई है नए मोके बंदहे है मेरे देश के वाओं को अब दीरे दीरे चलने का इरादा नहीं है मेरा देश का नवजवान इंक्रिमेंटल प्रगति में विश्वात नहीं करना मेरा देश का नवजवान छलांग मारने के मूर में है वो छलांग मार करें के नई शिद्यों को प्राप्त करने के बूर बहुत है मैं कहना चाहूंगा भारत लिए गुल्ड ने रहा है बेश्विक परिसित्यों के तुल्वा में भी देखें ये गुल्ड ने रहा है ये हमारा स्वनिम कालखंद है मिरे त्याने देश वाज़िओ ये आउसर हमें जाने नहीं देना है ये मोका हमें जाने नहीं देना चाहिए और इसी मोके को पकड़ करके अपने सपने और संकल्पों को लेकर करके चल पढ़ेंगे तो हम देश की स्वाजनिम भारत की जौपेक्षा और हमें विट्सित भारत का 2047 का लक्ष हम पूरा करके रहेंगे हम सद्यों की बेडियों को तोर करके निकले हैं आज तुरिजम का खेत्र हो, MSMS का खेत्र हो, एजुकेशन हो, हेल्ड सेक्टर हो, ट्रांस्पर्ट सेक्टर हो, खेती और किसानी का सेक्टर हो, हर सेक्टर में एक नया आध्यूनिक सिस्टिम बन रहा है, हम विश्व की बेस्ट प्रक्टिसीज को भी आगे रखते हुए, हम हमारे देश की परिश्चितियों के अनुसार आगे बढ़ना चाहते हैं, हर सेक्टर में आध्यूनिक्ता की जरूरत है, नए अपन की जरूरत है, टेक्निलोजी को जोनने की जरूरत है, और हर सेक्टर में हमारी नई नीतियों के कारण, इन सारे शेत्रों में एक नया सपोर्ट मिल रहा है, नई ताकत मिल रही है, हमारे सारे अवरोध हटे, हमारी बंदी से दूर हो, हम पूरे असामर्जा के साथ चल पड़े, खिल उठे, सपनों को पा करते रहे, सिद्धी को, हम अपने नीकर देखें, हम आत्मसाथ करें, उस दिशा में हम चलना है, अब आप देखिए,